वेलकम बैक, एक बार फिर से आपका स्वागत है Job Detector में। आज हम लोग न्यू सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे दोस्तों, chemistry. जी हाँ साथियों, बात करेंगे तो tata apprentice यदि आपको निकालना है तो फिजिक्स के साथ साथ chemistry पर उतना ही फोकस करना होगा। तो आज से आप लोग फिजिक्स के साथ साथ chemistry के भी mcq क्वेश्चन मिलेंगे और बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, ताकि आपका एक भी क्वेश्चन आपका एग्ज़ाम से बाहर ना पूछे और एग्ज़ाम में पूछेंगे वैसे ही क्वेश्चन आप लोगों को करवाऊंगा। तो आप लोग से रिक्वेस्टेड होगी, जितने भी स्टूडेंट हैं tata apprentice का तैयारी कर रहे हैं 2022 में, यदि tata apprentice ज्वाइन करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर ऑन कर दीजिए। हमारा एक ही नारा है, अब की बार अप्रेंटिस पार। आज का पहला टॉपिक है State of Matter, यानी पदार्थ की अवस्था। तो ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन सेट पहला हो रहा है, ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इसके आने वाले और भी अलग अलग सेट आएंगे, रेगुलर आएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है। देखिए पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, देखिए एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किस में मिलता है। पूछ रहा है only one type of atom is found in which of this following. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आई होप इसका आंसर आप लोग दोगे। तो नीचे इसका आंसर जरूर से कमेंट कीजिए। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक तत्व यानी natural elements. Option number C बिल्कुल सही है साथियों, याद रखिएगा। और इसका टेस्ट लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वीडियो लास्ट तक देखिए सबसे पहले, उसके बाद रिपीट के लिए आप लोग जाके टेस्ट दीजिए, ताकि दोस्तों आप लोग वीडियो से क्या कुछ सीखे, कितना आपका माइंड में कैप्चर हो सके क्वेश्चन एंड आंसर, वो आप लोग टेस्ट के माध्यम से जान सकते हो। तो प्लीज़ टेस्ट दीजिए, टेस्ट देना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लोग को हमेशा फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट मिलती रहेगी। और नीचे एक टेलीग्राम चैनल है, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी बहुत अलग अलग टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर दो क्या पूछ रहा है। देखिए दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ कहलाता है, यानी a substance formed by the combination of two और मोर प्योर सब्सटेंस, ठीक है, मिलकर जो बना होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है। आई होप आप लोग क्वेश्चन समझ गए होंगे। तो आइए जान लेते हैं इसका ऑप्शन क्या है और इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। देखिए पहला ऑप्शन है तत्व यानी एलिमेंट्स, ऑप्शन बी है यौगिक यानी कंपाउंड, ऑप्शन सी है मिक्सर, ऑप्शन डी है ठोस यानी सॉलिड, ठीक है। तो चलिए इसका सही आंसर बताइए आप लोग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यौगिक यानी कंपाउंड, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या आपका रहा कि दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है, ठीक है। देखिए format by mixing two और more pure substance is any ratio, ठीक है। यदि मिक्स कर दिया जाए, ठीक है, तो उससे हम लोग कौन से क्या बन सकता है, ठीक है। तो सेम क्वेश्चन है, उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो चलिए इसका सही आंसर बताइए, ठीक है। तो देखिए आपके पास ऑप्शन क्या क्या है, पहला है एलिमेंट्स, यौगिक और मिक्सर, और ऑप्शन नंबर डी है गैस, ठीक है। तो क्या बनेगा, चलिए इसका नीचे कमेंट करके आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मिक्स यानी मिश्रण बनेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है साथियों।
आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन है कि ऐसे तत्व जिसमें धातु और अधातु के गुण पाए जाते हैं कहलाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। वैसे कौन सा एलिमेंट है, ध्यान दीजिएगा, जिसमें मेटल और नॉन मेटल के प्रॉपर्टी पाया जाता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। आइए जान लेते हैं इसका ऑप्शन क्या क्या है। देखिए पहला ऑप्शन है आदर्श धातु यानी आइडियल मेटल, ऑप्शन बी है उपधातु यानी मेट्रोलॉजी, ऑप्शन सी है मिश्र धातु यानी एलॉय, ऑप्शन डी है धातु मल, ठीक है, यानी मेटल स्टूल, ठीक है। तो चलिए इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा उसको हम लोग उपधातु कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है साथियों। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा, देखिए कौन सी धातु विद्युत की कुचालक होती है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछ ले, पूछ लिया जाता है। देखिए यानी बैड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है, कौन सा मेटल, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। देखिए ऑप्शन नंबर सी है क्या है, लेड, ठीक है, यानी सीसा होता है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का रहा है, देखिए किस अधातु में, देखिए यहाँ पे अधातु पूछा गया यानी नॉन मेटल, ठीक है, किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है, ठीक है, मेटेलिक चमक पाई जाती है, ठीक है। आपके पास ऑप्शन है ग्रेफाइट, ऑप्शन बी है आयोडीन, ऑप्शन सी है उपरोक्त में से दोनों या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों, इसका सही आंसर होगा उपरोक्त दोनों, यानी उपरोक्त दोनों में क्या क्या है याद रखिएगा, ग्रेफाइट और आयोडीन, ठीक है, दोनों के दोनों अधातु हैं, दोनों में दोनों के में चमक भी होता है, ये दोनों नॉन मेटेलिक भी है और इसमें मेटेलिक लस्टर यानी चमक भी पाई जाती है, ठीक है, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी इनमें से दोनों ही होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन पूछ रहा है, देखिए निम्न में कौन सी उपधातु है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, इसमें उपधातु पूछा गया, ठीक है, इनमें से कौन उपधातु है। चलिए इसका आंसर जान लेते हैं। इसका सही आंसर होगा देखिए ये सभी यानी आर्सेनिक, एंटीमनी एंड बिस्मथ, ठीक है, ये तीनों ही तीनों आपको उपधातु के कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ क्या है, देखिए निम्न में कौन सा एक यौगिक है, ठीक है, इसमें से कंपाउंड पूछा गया, इनमें से कौन सा यौगिक है, ठीक है। तो देखिए आपके पास ऑप्शन क्या क्या है, पहला ऑप्शन है एयर, ऑप्शन बी है पारा यानी मरकरी, ऑप्शन सी है ओजोन, ऑप्शन डी अमोनिया, ठीक है। तो चलिए इसका सही आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी अमोनिया, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है साथियों।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन पूछ रहा है, देखिए जल एक यौगिक है क्योंकि, ठीक है, water is a compound because, ठीक है, क्यों जल एक यौगिक क्यों है, यानी एक कंपाउंड क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है। तो आइए इसका आंसर जान लेते हैं। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए आपका पहला ऑप्शन है यह ठोस, द्रव और गैस तीनों ही रूप में पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन बी है इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होती है। ऑप्शन सी है इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न तत्व होते हैं, ठीक है। और ऑप्शन डी है देखिए यह रासायनिक स्थानों द्वारा दो सरल पदार्थ में तोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न तत्व होते हैं, ठीक है। याद रखिएगा इसमें से two different elements linked by chemical bonds, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। आगे बात करते हैं, देखिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर दस क्या है, क्योंकि कई बार इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए मैंने भी इस टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे लिया हूँ। देखिए यहाँ पे दो सूची दे के रखा है आपका है, एक में आपका पदार्थ है और दूसरा में आपका तत्व है, इसको आपको मिलान करना है। देखिए ए नंबर पे आपका है हीरा, बी नंबर पे संगमरमर, सी नंबर पे रेत या बालू, ऑप्शन डी है मिनिकई। ऑप्शन सूची दो में आपका तत्व है, एक नंबर पे कैल्शियम, दो नंबर पे सिलिकॉन, तीन नंबर पे एल्यूमिनियम, ऑप्शन और चार नंबर पे आपका कार्बन। तो इसका सही सूची क्या बनेगा आइए जानते हैं, ठीक है। तो आइए अब इसका आंसर जान लेते हैं, इसका आंसर ट्राई करते हैं मिलाने का। तो देखिए सबसे ए नंबर पे क्या दिया हुआ है, हीरा। हीरा आपका, हीरा का हो जाएगा आपका कार्बन यानी चार नंबर। बी नंबर आपका है संगमरमर, तो बी का हो जाएगा आपका कैल्शियम यानी एक नंबर। सी है रेत यानी बालू, तो इसका हो जाएगा आपका सिलिकॉन, और ऑप्शन डी है मिनिकाई, इसका हो जाएगा आपका एल्यूमिनियम, ठीक है। यानी आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, ठीक है। याद रखिए इस टाइप के कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए निम्न में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं होता है, ठीक है, ठीक है। तो आइए आइए जानते हैं इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, तो याद रखिएगा इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी मिट्टी का तेल, ठीक है, यानी kerosene. Option number C kerosene में आपका ऑक्सीजन नहीं होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह पूछ रहा है, देखिए कौन सा पदार्थ प्राकृतिक में तीनों अवस्था में पाया जाता है। काफी कॉमन आंसर है दोस्तों, इसलिए इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके ही बता दीजिए, ठीक है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। देखिए स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु है एक, ठीक है। पूछा देखिए, देखिए स्टेनलेस स्टील इज एलॉय, ठीक है, तो एयर क्या है, ठीक है, जबकि एयर पूछा गया तो एयर क्या है, काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया साथियों, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, पूछ लेता है। तो याद रखिए एयर हमेशा एक मिश्रण है यानी मिक्सर है, ठीक है, एयर क्योंकि एयर में बहुत सारे पार्टिकल्स मिक्स होता है, ठीक है, याद रखिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है।
आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पूछा, देखिए निम्न में से कौन सा ना तो तत्व है और ना ही यौगिक है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो ना तो एलिमेंट्स है और ना कंपाउंड है, ठीक है। काफी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछ लिया गया, तो याद रखिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, एयर, ठीक है, यानी वायु ना तो एलिमेंट्स है और ना ही कंपाउंड है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, देखिए पूछा, देखिए पदार्थ के चतुर्थ अवस्था कौन सा है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, याद रखिएगा, यानी फोर्थ State of Matter यहाँ पे पूछा गया, तो याद रखिएगा इसका सही आंसर क्या होगा, देखिए इसका हो जाएगा प्लाज्मा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह, देखिए पूछ रहा, देखिए निम्न में से कौन सा एक यौगिक है, ठीक है, इसमें से कौन सा एक कंपाउंड है, ठीक है, काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया। देखिए क्वेश्चन कॉमन है, बट यहाँ पे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है इसका ऑप्शन, ऑप्शन क्या देखे रखा, देखिए पहला ऑप्शन है स्टील, ऑप्शन बी है पीतल, ऑप्शन सी है रेत यानी सेंट, ऑप्शन डी है हीरा यानी डायमंड, ठीक है। इन ऑप्शन में पूछ रहा है कंपाउंड कौन सा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन इजी बुझाता है, बट उसका ऑप्शन आपको क्या देता है ये सबसे इंपॉर्टेंट रखता है, ठीक है। तो आइए इसका आंसर जान लेते हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी रेत, ठीक है, सेंट, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, टेस्ट जरूर दीजिएगा, टेस्ट लिंक आपका नीचे है। और वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों, हेल्पफुल लग रहा है तो अपना फीडबैक नीचे जरूर कीजिए। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर दीजिए। देखिए यहाँ पे पूछ रहा है, देखिए विरंजक चूर्ण क्या है, यानी what is the bleaching powder, ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर क्या है, ठीक है। तो देखिए हमारा पहला ऑप्शन है तत्व यानी एलिमेंट्स, ठीक है, ऑप्शन बी है कंपाउंड यानी यौगिक, ये ऑप्शन सी है मिक्सर, ऑप्शन डी है अपरूप यानी इसका कोई रूप नहीं है। तो याद रखिए अब ब्लीचिंग पाउडर क्या है साथियों, तो याद रखिए इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यौगिक यानी कंपाउंड है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, देखिए पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा मिश्रण नहीं है, ठीक है, निम्न देखिए मिक्सर नहीं है। देखिए आइए इसका सबसे पहले ऑप्शन जानना है, ऑप्शन में क्या देके रखा है, ठीक है। ठीक है, पहला है ग्रेफाइट, ऑप्शन बी है कांच, ऑप्शन सी है पीतल, ऑप्शन डी है इस्पात, ठीक है। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ग्रेफाइट, ठीक है। यहाँ पे मिक्सर नहीं है यानी मिश्रण नहीं है, तो याद रखिए सब के सब कोई ना कोई अलग धातु से मिलकर बना होता है, बट ग्रेफाइट नहीं है, किसी का भी मिक्सर नहीं है ग्रेफाइट, याद रखिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। आगे बात करते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए बारूद होता है, ठीक है, इस गन पाउडर, ठीक है। अब यहाँ पे बारूद का पूछा है कि बारूद क्या है, ठीक है, यानी गन पाउडर, तो याद रखिए गन पाउडर एक मिक्सर है, ठीक है, यानी मिश्रण है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की ओर साथियों। देखिए यहाँ पे कोयला का पूछा है, ठीक है, कोल, कोल क्या है, आ, किस किस में आता है कोयला, बात करें तो याद रखिएगा कोयला एक एलिमेंट्स यानी तत्व आता है, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो दोस्तों हमारा आज का पहला सेट खत्म हो चुका है, मिलेंगे हम लोग सेकंड सेट के साथ केमिस्ट्री के। केमिस्ट्री का भी दोस्तों आप लोग से प्रॉमिस करता हूँ एक भी क्वेश्चन आप लोग जब एग्जाम दोगे तो कहोगे कि हाँ सर आपने वीडियो में बताया था और आपने क्लास करवाया था, एक भी क्वेश्चन आप लोग से मिस नहीं होने दूंगा। और टेक्निकल के रिलेटेड भी क्वेश्चन मैं आप लोग के लिए लाऊंगा, क्योंकि दोस्तों दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे टेक्निकल रिलेटेड मेजरमेंट रिलेटेड पूछ लिया जाता, वो वैसे भी क्वेश्चन मैं करवाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।